हेलो गाइज, आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के लिए top four powerful smartphone select किए हैं अंडर रुपीज़ थर्टी थाउजेंड। ओवरऑल अगर आपका बजट तीस हज़ार है और आप तीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर लाइक कोई भी पावरफुल स्मार्टफोन बाय करने का सोच रहे हैं जिसमें आपको परफॉर्मेंस अच्छी देखने को मिल जाए या फिर आपको Curved Display देखने को मिल जाए, तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। मैं विदाउट टाइम वेस्ट किए इन चारों स्मार्टफोनों के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। दोस्तों ये स्मार्टफोन तीस हज़ार रुपये के अंदर आपको अमेजन, फ्लिपकार्ट दोनों प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएंगे। चलिए विदाउट टाइम वेस्ट की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट का फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है रियलमी की तरफ से रियलमी इलेवन प्रो प्लस। यहाँ पर आपको three D curve display panel दिया गया है। No doubt smartphone performance wise भी काफ़ी अच्छा है। एमोलेड सिक्स पॉइंट सेवन इंच का आपको Curved Display पैनल दिया गया है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। इसमें आपको पावरफुल चिपसेट दिया गया है मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी सेवन थाउजेंड फिफ्टी, जो कि सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट थर्टीन पर बेस्ड है। रियलमी की तरफ से इस स्मार्टफोन के अंदर आपको यूजर इंटरफेस भी लेटेस्ट देखने को मिलेगा। लाइक रियलमी you आई फोर पॉइंट जीरो पर ये स्मार्टफोन रन करता है। यहाँ पर आपको eight G B RAM two fifty six G B का लाइक बेस वेरिएंट देखने को मिलता है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। मेन प्राइमरी कैमरा दो सौ मेगापिक्सल का है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का मैक्रो, फोर के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं रियर कैमरे से थर्टी एफ पी एस तक में। थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है फ्रंट में। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। स्मार्टफोन के अंदर फाइव थाउजेंड एम एच की बिग बैटरी के साथ हंड्रेड what की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी दी गई है। तीन प्रीमियम कलर्स की में नो डाउट स्मार्टफोन पावरफुल है और साथ ही डिजाइन भी काफ़ी अच्छी प्रीमियम दी गई है। बैक फ्रेम दोनों प्लास्टिक के हैं, वन एट्टी थ्री ग्राम का वेट है और एट पॉइंट टू एम एम की थिकनेस है। ग्रैब कर सकते हो, value for money, feature loaded smartphone है और आपको छब्बीस या फिर सत्ताईस हज़ार का देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में जो कि रहता है नथिंग फ़ोन वन। इसमें आपको फ्लैट डिस्प्ले दिया गया है, लेकिन ये स्मार्टफोन भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और इसमें आपको यूनिक एंड बिल्कुल डिफरेंट डिज़ाइन दिया गया है जो कि आपको पसंद आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले पैनल के बारे में। O L E D six point fifty five inch का डिस्प्ले पैनल दिया गया है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी दी गई है ए ओ डी फंक्शन के साथ। Qualcomm Snapdragon seven seventy eight G five G processor दिया गया है। परफॉर्मेंस वाइज स्मार्टफोन के अंदर कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया है। सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट थर्टीन पर आता है smartphone. U F S three point one type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में डुअल कैमरा सेटअप है। फोर के थर्टी एफ पी एस में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा है, ओ टी जी सपोर्ट करता है। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। Four thousand five hundred M H की बिग बैटरी के साथ थर्टी थ्री what की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। वाइट एंड ब्लैक ये दो प्रीमियम कलर्स की में ऑफर की गई हैं। सिक्स लाख के अराउंड स्मार्टफोन के अंदर अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। एंड दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई है। बैक में और फ्रंट में आपको दोनों में ही ग्लास पैनल दिया गया है। बैक में आपको मल्टीपल एलईडी लाइट्स दी गई हैं। फ्रेम आपको एल्यूमिनियम का दिया गया है। नो डाउट वन नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव ग्राम का वेट है स्मार्टफोन के अंदर और एट पॉइंट थ्री एम एम की थिकनेस है। डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो, प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से फीचर लोडेड स्मार्टफोन है ये भी।
नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं तो ये रहता है लाइक वीवो की तरफ से वीवो वी ट्वेंटी सेवन। मार्केट में ये स्मार्टफोन भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, इसको भी बहुत सारे लोग कंसिडर्ड कर रहे हैं। AMOLED plus six point seventy eight inches का Curved Display पैनल दिया गया है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। मीडियाटेक की तरफ से यहाँ पर आपको डायमेंसिटी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड प्रोसेसर देखने को मिलेगा 5G, जो कि फोर नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट थर्टीन पर बेस्ड है और ये स्मार्टफोन फनटच थर्टीन पर रन करता है। Eight G B RAM, one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा और एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का macro, four K thirty F P S, sixty F P S तक में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट से और रियर से दोनों से ही। फ्रंट में पचास मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। ये स्मार्टफोन ओ टी जी सपोर्ट करता है। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है इसमें। Four thousand six hundred M H की बिग बैटरी के साथ सिक्सटी सिक्स what की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। यहाँ पर आपको फोर कलर स्कीम दिए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छी प्रीमियम है। नो डाउट अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हैं। बैक में कलर चेंजिंग बैक पैनल दिया गया है जो कि सनलाइट में डिफरेंट कलर हो जाता है स्मार्टफोन के बैक पैनल का और लो लाइट में डिफरेंट। एंड दोस्तों वन एट्टी ग्राम का वेट है, सेवन पॉइंट फोर एम एम की लाइक काफ़ी ज़्यादा स्लिमेस्ट डिज़ाइन के साथ आता है। डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो, ये भी वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करें, ये रहता है परफॉर्मेंस को लेकर लाइक पावरफुल स्मार्टफोन है ये रियलमी की तरफ से जी टी टू प्रो। यहाँ पर आपको फ्लैट डिस्प्ले पैनल दिया गया है, बट दोस्तों इसमें आपको प्रोसेसर काफ़ी तगड़ा दिया गया है जो कि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारे फीचर एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं हम डिस्प्ले के बारे में, तो इसमें आपको L T P O T AMOLED six point seven inches का फ्लैट डिस्प्ले पैनल दिया गया है with one twenty hertz refresh rate के साथ। गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन दी गई है, नो डाउट प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छी है। स्नैपड्रैगन का एट जेन वन प्रोसेसर दिया गया है, इस प्राइस पॉइंट पर काफ़ी अच्छा प्रोसेसर आपको लाइक ऑफर किया गया है जो कि पावरफुल है। फोर नैनोमीटर के साथ आता है, एंड्रॉयड थर्टीन पर बेस्ड है, U F S three point one type की स्टोरेज दी गई है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, पचास मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, पचास मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है, थ्री मेगापिक्सल का माइक्रोस्कोप, एट के ट्वेंटी फोर एफ पी एस तक में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको पावरफुल प्रोसेसर दिया गया है जिसकी वजह से आप एट के ट्वेंटी फोर एफ पी एस तक में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा फ्रंट में दिया गया है, स्टीरियो स्पीकर्स हैं। ये स्मार्टफोन ओ टी जी सपोर्ट करता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बिग बैटरी इसमें आपको ऑफर की गई सिक्सटी फाइव वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। नो डाउट पावरफुल स्मार्टफोन है, डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो। इसमें आप अल्ट्रा एच डी में gaming, multitasking, live streaming easily कर पाओगे। कोई भी स्मार्टफोन के अंदर लैग प्रॉब्लम या फिर हैंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। इसमें वन एट्टी नाइन ग्राम का वेट है और एट पॉइंट टू एम एम की थिकनेस है। ओवरऑल स्मार्टफोन प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी पावरफुल लाइक परफॉर्मेंस ऑफर करता है, डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो अगर आपको परफॉर्मेंस को लेकर एक स्मार्टफोन बाय करना है तब। बाकी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। ये चारों स्मार्टफोन अपने प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से, फीचर्स के बेसिस पर और अपनी ब्रांड वैल्यू के according better value for money है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर आप नया हैं सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। बाकी दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगली और एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.